Hello Dosto, आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल chemical technical में। दोस्तों आज के लेक्चर्स में हम बात करने वाले हैं mass flux and molar flux. Mass flux and molar flux क्या होते हैं आपको हम अच्छे से बताएंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो आज शुरू करते हैं मास, पहले flux की बात करते हैं। flux क्या है, तो जो कि हमारी अगर कोई भी मास का ट्रांसफ़र हो रहा है, अगर वो क्या हो वेक्टर फॉर्म में, वेलोसिटी वो वेक्टर फॉर्म में क्या हो, इधर से मास, जैसे हमारा कोई एरिया है, सरफेस एरिया है, उसका कोई ना कोई एरिया होगा, इसमें अगर मास का ट्रांसफ़र हो रहा है तो हमारे वेक्टर फॉर्म में ट्रांसफ़र हो तो हम कुछ इसे क्या कहेंगे, flux कहेंगे, ठीक है। अब mass flux and molar flux क्या होता है, तो अगर किसी में मास का ट्रांसफ़र हो, मास का ट्रांसफ़र हो रहा है तो उसको क्या कहेंगे, mass flux. वो कि क्या होगा, mass flux होगा। अगर किसी में हमारा, जैसे आपको पता ही है molar flux में क्या होगा, molar flux में अगर मोल्स क्या हो रहे हैं, वेक्टर फॉर्म में क्या हो रहा है, वेक्टर फॉर्म में ट्रांसफ़र हो रहा है, तो उसमें क्या कहेंगे, molar flux. तो चलो हम थोड़ा सा इसमें दिया गया है तो हम बात करेंगे किसी कंपोनेंट्स का वह मास जो unit area per unit time से पास होता है। क्या कह रहा है, अगर वो कोई कंपोनेंट्स है, अगर कोई एक कंपोनेंट्स है ए मान लेते हैं, तो उसका कोई अगर उस वो फुल का उसका कुछ ना कुछ मास होगा, वो उसका जो मास होगा वो वेक्टर फॉर्म में क्या होगा, ट्रांसफ़र होगा किसी एरिया पर, सरफेस एरिया पर, और जितने टाइम में, जितने टाइम पर यूनिट टाइम, मतलब जितने टाइम में वो क्या होगा, वेक्टर फॉर्म में मतलब ट्रांसफ़र होगा, उसे क्या कहेंगे हम, mass flux कहेंगे, ठीक है। तो आपको mass flux समझ में आया। अब बात करते हैं इसका फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है आपका, ये N A equal to rho A V A related to the flux coordinate. मतलब इसमें क्या संबंध दिया गया है, जो कि आपके flux, जो कि वो वेलोसिटी के flux हो, जो दिया गया है, रिलेशन दिया गया है आपका, ठीक है। Mass average velocity, mass average velocity जी आपको दिया गया है। अगर आपने पिछले लेक्चर से या पीडीएफ हमने provide कराया वो पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से ये समझ में आया होगा। तो ये आप सिंपल सा या ये इसका फॉर्मूला है, जो फॉर्मूला आपका ये दिया गया है, तो अच्छे से इसको तैयार कर लीजिएगा और अच्छे से इसको पढ़िएगा। मैंने आपको डाउट था वो आपके मन में चल रहा था कि ये mass flux होता क्या है, तो मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब molar flux की बात करते हैं। molar flux किसी कंपोनेंट के बे मोल्स, मतलब molar flux होगा उसमें मोल्स रिएक्ट करेंगे, और mass flux होगा उसमें क्या होगा, हमारा मास रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो आपको ये massstransfer होगा, इसमें मोलर में क्या होगा, मोल मतलब ट्रांसफ़र होंगे, ठीक है। इसमें मोल्स का क्या हो रहा है, पर यूनिट एरिया से पास होते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, molar flux कहते हैं। इसमें कंसंट्रेशन आता है, उसमें क्या आता है आपका, डेंसिटी आती है। किसमें, मास में डेंसिटी रहेगी हमेशा, और मोल, मोल में क्या रहेगा आपका, मोल में रहेंगी कंसंट्रेशन, उसकी कंसंट्रेशन पर डिपेंड होगा, ठीक है। तो आपको ये याद ध्यान रखना है, ये जो छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक। तो ये हो गया आपका। फिर बात करते हैं हम डिफ्यूज, मुझे क्या सॉरी, इसमें ये आपको फार्मूला दिया गया है, तो आप अच्छे से इसको तैयार करिएगा फार्मूले को, ठीक है। ये आपको फार्मूला दिया गया है, सॉरी मैं माफ़ी चाहूँगा, हाँ चलो ठीक है। तो ये आपका फार्मूला दिया गया है, तो फार्मूले में आपको अच्छे से N A equal to C A, A की कंसंट्रेशन और ए की वेलोसिटिकल जो कि होगी वो, ठीक है। फिर उसके जे ए क्या है आपका डिफ्यूजन flux ऑफ ए, ठीक है, diffusion flux of A, J क्या है डिफ्यूजन flux ऑफ ए है, ठीक है। तो आपको ये अच्छे से तैयार करना है। मैंने आपका डाउट हुए जो भी था इस लेक्चर्स के माध्यम से क्लियर किया होगा। तो आज के इस लेक्चर्स में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में। अगर आपको पीडीएफ नहीं मिला है तो हमारे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और हमारा WhatsApp group ज्वाइन कर लीजिएगा, तो WhatsApp group पे आपको हम पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में, फिक्स लॉ लेकर आएंगे, अच्छे से डेरिवेशन कराएंगे आपको, तो नेक्स्ट लेक्चर्स देखना ना भूलिएगा। Okay, thanks for my watching video. अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।